प्यारे बच्चों, आज हम अभिज्ञानशाकुंतलम् नाटक के नामकरण के विषय में आपको बता रही हूँ। BA द्वितीय वर्ष में अभिज्ञानशाकुंतलम् सिलेबस में है और अभिज्ञानशाकुंतलम् का पूर्ण तरह यानी कि पूर्णतः यानी कि उस अभिज्ञानशाकुंतलम् के सातवें सातों अंक हैं और उन्हीं के आधार पर छंद अलंकार भी हैं। तो मैं आपको आज अभिज्ञानशाकुंतलम् नाटक का नामकरण कवि ने किस आधार पर किया है इसके बारे में बता रही हूँ कि किसी भी नाट्य कृति का नामकरण नायक नायिका के नाम पर या विषय वस्तु के ना आधार पर या किसी घटना के आधार पर किया जाता है। अभिज्ञानशाकुंतलम् के नामकरण में भी महाकवि कालिदास ने सूक्ष्म अन्वेषणी प्रतिभा का परिचय दिया है। देखिए, अभिज्ञानशाकुंतलम् नाटक का नामकरण किस प्रकार से कवि ने दिया है, हम देखते हैं कि शाकुंतलम में दुर्वासा ऋषि के शाप से नायक दुष्यंत और नायिका शकुंत नायक दुष्यंत नायिका शकुंतला को भूल जाते हैं। यानी कि इस अभिज्ञानशाकुंतलम् में नायक दुष्यंत हैं और नायिका शकुंतला हैं। तत्पश्चात मुद्रिका रूप यानी कि अंगूठी रूप अभिज्ञान से यानी कि परिचय की वस्तु से दुष्यंत को शकुंतला की शकुंतला का स्मरण होता है। अतः नाटक का नाम अभिज्ञानशाकुंतलम् किया गया है। एक दूसरा अर्थ हम ये भी लगा सकते हैं कि अभिज्ञान का एक अर्थ है पुनः परिचय। दुष्यंत का शकुंतला से परिचय होता है, लेकिन शाप के कारण वे उसे भू उसे भूल जाते हैं। तो अंगूठी के द्वारा उसे शकुंतला का फिर परिचय हो जाता है, यानी कि फिर से स्मरण हो जाता है। अतः ऐसा नाटक जो राजा को शकुंतला का पुनः परिचय कराए वो अभिज्ञानशाकुंतलम् कहा जाता है। विद्वानों ने भी इसकी व्युत्पत्ति अनेक प्रकार से की है। तो विद्वानों ने उत्पत्ति किस प्रकार से की है देखते हैं। अभिज्ञायते अनेन इति अभिज्ञानम। अभिज्ञान यानी कि परिचय की वस्तु। अभि उपसर्ग पूर्वक ज्ञा धातु से ल्युट प्रत्यय करने पर बनता है अभिज्ञान। शकुंतलाम अधिकृत्य कृतम नाटकम अभिज्ञानशाकुंतलम्, यानी शकुंतला को आधार बना करके लिखा गया नाटक है शाकुंतलम। अभिज्ञान प्रधानम शाकुंतलम इति अभिज्ञानशाकुंतलम्। अभिज्ञान प्रधानम यानी कि परिचय से प्रधान रूप में स्पष्ट होने वाली शकुंतला शकुन शकुंतला यानी शकुंतला इसी आधार पर इस नाम नाटक का नामकरण किया गया अभिज्ञानशाकुंतलम्, अर्थात शकुंतला विषयक वह नाटक जिसमें अंगुलीयक रूपी अभिज्ञान प्रधान है। तो अभिज्ञान प्रधानम, जहाँ अभिज्ञान प्रधान है शाकुंतलम, शकुंतला को स्पष्ट करवाने में वह अभिज्ञानशाकुंतलम्। अभिज्ञान सहितम शाकुंतलम इति अभिज्ञानशाकुंतलम्, अर्थात अभिज्ञान से युक्त यानी कि परिचय से युक्त शकुंतला विषयक नाटक। शकुंतलायाः इदं शाकुंतलम यानी शकुंतला का परिणय, उससे बना अभिज्ञानशाकुंतलम्।
अभिज्ञान स्मृतम चेतत शाकुंतलम च इति अभिज्ञान शाकुंतलम, अर्थात अभिज्ञान से स्मरण किया हुआ शकुंतला का पाणिग्रहण संस्कार तो बन गया अभिज्ञान शाकुंतलम। अभिज्ञानम च शकुंतला च अभिज्ञान शकुंतले ते आश्रित ते आश्रित्य कृतम नाटकम अभिज्ञान शाकुंतलम, यानी कि अभिज्ञान यानी कि परिचय की वस्तु, निशानी तथा शकुंतला के विषय में रचा गया नाटक बन गया अभिज्ञान शाकुंतलम। नेक्स्ट है अगला मत विद्वानों के अनुसार कि प्रोफेसर काले, प्रोफेसर पंत आदि विद्वान नाटक का मौलिक नाम मानते हैं अभिज्ञान शकुंतलम। उनके अनुसार अभिज्ञायते अनेन इति अभिज्ञानम, अभिज्ञानेन स्मृता शकुंतला यत्र तत् अभिज्ञान शाकुंतलम। अभिज्ञायते अनेन इति अभिज्ञानम अर्थात अभिज्ञान से याद की गई है शकुंतला, जिसमें ऐसा नाटक, अभिज्ञानेन स्मृता यानी कि अभिज्ञान से ज्ञात की हुई है शकुंतला, जिसमें ऐसा नाटक। इस प्रकार एक घटना विशेष के आधार पर नाटक का नामकरण किया गया है। छठा मत क्या कहता है? शकुंतला का अर्थ महर्षि कण्व को शकुंतो अर्थात शकुंत को बोलते हैं पक्षी, पक्षियों के बीच में एक कन्या की प्राप्ति हुई, अतः उसका नाम उन्होंने शकुंतला रख दिया। शकुंतेषु या लब्धा सा शकुंतला अथवा शकुंत ही परिव्रता इति शकुंतला, यानी कि शकुंतों के बीच में जो कन्या प्राप्त हुई इस आधार पर उसका नामकरण हुआ शकुंतला। अब हम अभिज्ञान शाकुंतलम के नामकरण के बाद में अब पढ़ते हैं अभिज्ञान शाकुंतलम की कथा वस्तु। क्या ये अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक को पढ़ने से पहले मैं आपको अभिज्ञान शाकुंतलम की कथा वस्तु के बारे में विस्तार से बता रही हूँ कि अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक में सात अंक हैं। ये सप्त अंकात्मक नाटक है। इसमें राजा दुष्यंत तथा शकुंतला के प्रणय का यानी कि प्रेम का सुंदर रीति से निबंधन किया गया है। और अंकों के अनुसार इसकी कथा क्या है वो मैं आपको बता रही हूँ कि प्रथम अंक में क्या वर्णित है कि प्रस्तावना में सूत्रधार के कथन से ज्ञात होता है कि आज कालिदास द्वारा विरचित अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक खेला जाना है। ग्रीष्म ऋतु का आरंभ है। प्रथम अंक की शुरुआत में सूत्रधार के कहने पर नटी गीत गाती है, जिसे सुनकर सूत्रधार कहता है कि तुम्हारे गीत के राग के द्वारा मेरा उसी प्रकार हरण हो गया जैसे कि हिरण द्वारा राजा दुष्यंत का हरण हो गया। देखिए यहाँ पर नाटक को शुरू करने से पहले उसकी भूमिका बनाई गई है। तो भूमिका भी इस तरह से बनाई गई है, सूत्रधार नटी से कहता है कि जो तुमने गीत गाया उससे मेरा उसी प्रकार हरण हो गया जिस प्रकार हिरण द्वारा राजा दुष्यंत का हरण हो गया। अर्थात राजा दुष्यंत हिरण का शिकार करते हुए उसके पीछे पीछे भाग रहे हैं।
तत्पश्चात मृग का पीछा करते हुए सारथी दुष्यंत के सारथी दुष्यंत के रथ का रंगमंच पर प्रवेश होता है। उसी समय वैखानस आकर राजा को मृग का हनन करने से यानी मृग को मारने से रोकता हुआ कहता है कि यह आश्रम का मृग है, अतः अवध्य है, अर्थात मारने योग्य नहीं है। दुष्यंत धनुष पर से बाण उतार लेता है। वैखानस से राजा को ज्ञात होता है कि यह कुलपति कण्व का आश्रम है। वे अपनी पुत्री शकुंतला को अतिथि सत्कार हेतु नियुक्त करके उसके प्रतिकूल भाग्य की शांति हेतु सोमतीर्थ गए हैं। वैखानस के निवेदन पर राजा आश्रम में प्रवेश करता है। वहाँ वे वृक्ष सिंचन करती हुई अनुसुईया, प्रियंवदा और शकुंतला को देखता है। यानी कि वो जैसे ही वो वैखानस के निवेदन पर राजा आश्रम में आता है तो वो वृक्ष का वृक्षों को पानी देती हुई अनुसुईया, प्रियंवदा, शकुंतला तीनों सखियों को साथ में देखता है। तत्पश्चात भ्रमर बाधा से पीड़ित शकुंतला की रक्षा के लिए राजा उनके समक्ष प्रकट हो जाता है। मुनि कन्याओं से राजा को ज्ञात होता है कि शकुंतला विश्वामित्र एवं मेनका की पुत्री है। महर्षि कण्व उसके पालक पिताश्री अर्थात शकुंतला विश्वामित्र और मेनका की पुत्री है और महर्षि कण्व ने उसे सिर्फ पाला है। क्षत्रिय कन्या होने से वह उसे अपने साथ विवाह के योग्य मानता है। शकुंतला भी राजा के प्रति आकृष्ट हो जाती है। अकस्मात नेपथ्य में आवाज़ आती है कि एक जंगली हाथी भयभीत होकर आश्रम में आ रहा है, उससे बचो। इस वन्य गज वृतांत से भयभीत होकर ऋषि कन्याएँ कुटी में प्रवेश कर जाती हैं। राजा आश्रम के बाहर अपने सैनिकों के पास चला जाता है। द्वितीय अंक में, ये प्रथम अंक की कहानी है। द्वितीय अंक में क्या आता है देखिए, राजा का मित्र अत्यंत आलसी विदूषक मांडव्य मृगया से यानी शिकार से दुखित है। वह आखेट यानी शिकार से अवकाश चाहता है। शकुंतला के प्रति आकृष्ट राजा भी मृगया यानी शिकार से बचना चाहता है, अतः वह सेनापति को शिकार बंद करने का आदेश देता है। राजा एकांत में विदूषक से शकुंतला के अद्वितीय सौंदर्य की प्रशंसा करता है। कण्व आश्रम के दो ऋषि कुमार आकर राजा से यज्ञ में विघ्न डालने वाले राक्षसों से रक्षा करने हेतु आश्रमवासी तपस्वियों की प्रार्थना अभिव्यक्त करते हैं। तभी हस्तिनापुर से एक दूत आकर राजमाता का संदेश सुनाता है कि आगामी चतुर्थी के चतुर्थ दिन व्रत की पारणा के समय राजा को राजधानी पहुंचना ही है। राजा दुविधा में पड़ जाता है कि क्या करना चाहिए। शकुंतला पर मुग्ध राजा तपोवन नहीं छोड़ना चाहता है। अंत में विचार कर वह अपने कर्तव्य की पूर्ति हेतु विदूषक को ही हस्तिनापुर भेज देता है कि तुम्हें भी माता ने मेरे समान अपना पुत्र मान रखा है, अतः तुम ही जाओ। साथ ही राजा चंचल स्वभाव वाले विदूषक को शकुंतला विषयक प्रणय की बातों को परिहास विजल्पित यानी कि वैसे ही परिहास में कही हुई बातें बताते हुए उन्हें सत्य न समझ लेने का कथन करता है। राजा का यह मिथ्या कथन भावी दुखद परिस्थितियाँ भी उत्पन्न करता है, जो हम आगे देखेंगे।
तृतीय अंक में विरह एवं काम पीड़िता शकुंतला मालिनी नदी के तट पर स्थित लता गृह में पुष्पशैया पर लेटी हुई है। राजा भी उसे खोजता हुआ वहाँ पहुँच जाता है। वहाँ वह भी छुपकर शकुंतला, प्रियंवदा एवं अनुसुईया की बातें सुनता है। राजा एवं शकुंतला दोनों ही काम पीड़ित होने से अत्यंत कृश हो गए, अर्थात शकुंतला दुष्यंत पर और दुष्यंत शकुंतला पर आसक्त हो जाते हैं। सखियों द्वारा शकुंतला को उसके रोग के विषय में पूछने पर वह राजा दुष्यंत के प्रति अपने प्रेम का कथन करती है। सखियों के कहने पर शकुंतला नलिनी पत्र पर अर्थात कमले के पत्र पर नखों से प्रणय पत्र लिखती है, यानी कि प्रेम पत्र लिखती है। उचित अवसर पर जानकार राजा उपस्थित हो जाता है और शकुंतला के प्रति अपने उत्कृष्ट उत्कृष्ट प्रेम को प्रकट करता है। राजा शकुंतला को सुखी रखेगा, इस आश्वासन को प्राप्त कर दोनों सखियाँ उन्हें एकांत में छोड़कर चली जाती हैं। दोनों का गांधर्व विवाह हो जाता है, अर्थात प्रेम विवाह को गांधर्व विवाह कहा जाता है। दोनों प्रणय व्यापार में लीन हो जाते हैं। राजा की कृपा से शकुंतला गर्भवती हो जाती है। तभी गौतमी नामक तपस्विनी शकुंतला की अस्वस्थता जानकर वहाँ आती है तो राजा छिप जाता है। शकुंतला एवं गौतमी के प्रस्थान के पश्चात यज्ञ वेदी के चारों तरफ राक्षसों की परछाइयाँ विचरण कर रही हैं। इस आकाशवाणी को सुनकर राजा तुरंत वहाँ से चल देता है। चतुर्थ अंक इस नाटक का क्या कहते हैं, बहुत ही मार्मिक और बहुत ही अच्छा अंक है। ऐसा सर्वश्रेष्ठ अंक अभिज्ञानशाकुंतलम् का चतुर्थ अंक माना जाता है। तो इस अंक में देखिए क्या है। प्रारंभ में विष्कम्भक द्वारा सूचना दी गई है कि दुष्यंत अपनी राजधानी लौट गया है तथा शकुंतला उसके विरह में पीड़ित है। शकुंतला राजा के ध्यान में मग्न होती है। तभी उटज यानी कुटिया पर सुलभ कोप महर्षि सुलभ कोप महर्षि दुर्वासा आते हैं। उचित संस्कार प्राप्त न होने उचित सत्कार प्राप्त न होने के कारण रुष्ट रुष्ट होकर दुर्वासा उसे शाप देते हैं कि तू जिसका स्मरण कर रही है वह स्मरण दिलाने पर भी तुझे स्मरण नहीं करेगा। अर्थात शकुंतला राजा दुष्यंत का स्मरण कर रही थी तो दुर्वासा ऋषि ने शाप दिया कि वह तुझे याद, वह अगर तू उसको याद दिलाएगी तो तभी वह तुझे स्मरण नहीं करेगा। प्रियंवदा के अनुनय पर अभिज्ञान वस्तु के दर्शन से शाप निवृत्त हो जाएगा कहकर दुर्वासा अंतर्ध्यान हो जाते हैं, अर्थात वो वो अपने गंतव्य स्थान पर चले जाते हैं। दोनों सखियाँ शाप के विषय में शकुंतला को कुछ भी नहीं बताती हैं, क्योंकि वो सोचती हैं कि इससे हमारी सखी इससे हमारी सखी दुखी होगी। महर्षि कण्व जो सोमतीर्थ गए हुए थे वहाँ से लौट आए हैं। यज्ञशाला में प्रविष्ट होते ही अशरीरिणी छंदोमयी वाणी उन्हें दुष्यंत और शकुंतला के गांधर्व विवाह एवं शकुंतला के गर्भवती होने की सूचना देती हैं। ऋषि कण्व अपने दो शिष्य सारंगरव तथा सारद्वत एवं वृद्धा गौतमी के साथ शकुंतला को पतिगृह भेजने की तैयारी करते हैं। तो कवि ने शकुंतला की विदाई के दृश्य का अत्यंत ही हृदय स्पर्शी वर्णन किया है। सारा तपोवन शकुंतला के वियोग से व्यथित हो जाता है। समत्व योगी महर्षि कण्व भी शकुंतला को विदा करते हुए हृदय में विकलता का अनुभव करते हैं। देखिए, इस अंक में महाकवि कालिदास ने प्रकृति का बिल्कुल मानवीकरण करते हुए वर्णन किया है कि प्रकृति भी क्या कहते हैं, जब आ, वो शकुंतला का विदा हो रही थी, शकुंतला के विदा के समय ऐसा मार्मिक वर्णन किया है कि प्रकृति ने प्रकृति ने भी रोना रुदन शुरू कर दिया था, यानी प्रकृति भी विकल हो चुकी थी। हरिणियाँ घास खाना छोड़ देती हैं, मयूर नाचना बंद कर देते हैं, पीले पत्ते गिरने के बहाने लताएँ मानो आँसू बहाती हैं। महर्षि कण्व अपने शिष्यों के माध्यम से राजा को संदेश भेजते हैं कि वे अपनी पत्नियों में शकुंतला को सम्मानपूर्वक स्थान प्रदान करें तथा शकुंतला को भी पतिगृह में आचरण योग्य कर्तव्यों का उपदेश देकर विदा करते हैं। सखियाँ शकुंतला को कहती है कि वह यदि वह राजा न पहचान पाए तो उसे अंगूठी दिखा देना। महर्षि कण्व शकुंतला को पति के घर भेजकर हार्दिक शांति का अनुभव करते हैं। अब आता है हमारा पंचम अंक। सारंगरव, सारस्वत और गौतमी के साथ शकुंतला राजा दुष्यंत के राज दरबार में पहुँच जाती है। परस्पर कुशल क्षेम के पश्चात सारंगरव अपने गुरु कण्व का संदेश सुनाता है कि धर्माचरण के लिए तुम अपनी पत्नी शकुंतला को स्वीकृत करो। शाप वशात राजा सारा वृत्तांत भूल जाता है क्योंकि महर्षि दुर्वासा ने शकुंतला को श्राप दिया था कि वह याद दिलाने पर भी याद नहीं करेगा। वह परस्त्री समझकर उसे अस्वीकृत कर देता है। राजा ऋषि कुमारों के कटु वचनों को भी धैर्यपूर्वक सहन करता है। गौतमी के द्वारा घूंघट उठाने पर भी राजा उसे पहचान नहीं पाता है। तत्पश्चात शकुंतला दुष्यंत द्वारा दी गई अंगूठी को अपनी उंगली में खोजती है, पर वह नहीं मिलती है। गौतमी कहती है कि निश्चय ही वह शक्रावतार तीर्थ पर शची तीर्थ के जलवंदन की कर, जल की वंदना करते हुए गिर गई होगी। अर्थात रास्ते में शक्रावतार शक्रावतार तीर्थ पर शची तीर्थ के जल की वंदना जब शकुंतला ने की थी, तब शायद वह वहाँ गिर गई होगी। शकुंतला मिलन के मधुर प्रसंग सुनाती है, पर उसे कुछ भी स्मरण नहीं आता है। राजा समझता है कि ये तपस्वी मुझे ठगने आए हैं, अतः वह अब वह उनकी बातों को उपहास में लेने लगता है। शकुंतला क्रुद्ध हो जाती है। राजपुरोहित उपाध्याय सोमराज सुझाव देता है कि प्रसव पर्यंत शकुंतला पुत्रीवत मेरे घर पर ही रहे, क्योंकि सिद्ध पुरुषों ने सर्वप्रथम आपके चक्रवर्ती पुत्र होने की भविष्यवाणी की है। यदि शकुंतला के चक्रवर्ती लक्षण युक्त पुत्र हुआ तो शकुंतला की बात सत्य है, उसके विपरीत होने पर इसे कण्व के पास भेज दिया जाए। राजा ये सुझाव मान लेता है। तपस्वी शकुंतला को वहाँ छोड़कर चले जाते हैं। शकुंतला पुरोहित के साथ जाती है कि कुछ ही क्षण पश्चात पुरोहित आकर कहता है कि मार्ग में कोई दिव्य ज्योति शकुंतला को उठाकर अंतर्ध्यान हो गई है। संपूर्ण घटना चक्र से व्यथित राजा का हृदय मानो से विश्वास दिलाता है कि वह उसकी पत्नी थी।
आगे षष्ठ अंक में क्या आता है कि प्रवेशक शक्रावतार निवासी, प्रवेशक में शक्रावतार निवासी एक धीवर यानी कि मछुआरे को रोहित मछली के पेट से एक मुद्रिका प्राप्त होती है। ये वही अंगूठी है बच्चों जो सची तीर्थ पर वंदना करते समय शकुंतला की उंगली से गिर गई थी और वो रोहित रोहित नामक मछली के मछली ने उसे खा लिया था। अब वो एक मछुआरे को रोहित मछली के पकड़ने पर उसके पेट से प्राप्त होती है, जिसे बाजार में बेचते हुए से रक्षक पुरुष पकड़ कर लेते हैं। अंगूठे के विषय में राजसियाल राजा से निवेदन करता है। अंगूठी को देखते ही दुर्वासा के सांप का अंत हो जाता है कि दुर्वासा ने शाप सांप को, को अनुनय करते हुए कहा था कि अगर कोई अभिज्ञान यानी किसी पहचान से राजा को स्मरण कराया जाएगा तो वो सब कुछ याद उसे आ जाएगा। तो राजा धीवर को पुरस्कृत करता है। राजा को शकुंतला विषयक संपूर्ण वृत्तांत याद आ जाता है। अपने निष्ठुर व्यवहार से राजा अत्यंत दुखी हो जाता है और शकुंतला के विरह में वसंत उत्सव भी रोक देता है। राजा अपने दुख को कम करने हेतु विदूषक के साथ माधवी लता मंडप में जाता है। वहाँ वह स्वनिर्मित शकुंतला के चित्र को देखता है एवं उसमें अनेक परिवर्धन करना चाहता है। उसी समय सार्थवाह धनमित्र के संतानहीन मर जाने के कारण उसके धन को राजकोष में जमा कराने विषयक मंत्री द्वारा प्रेषित पत्र को पढ़कर राजा का ध्यान अपनी संतानहीनता पर जाता है। वंश विच्छेद तथा पितरों की दशा सोचकर राजा दुखी हो जाता है। इन सभी घटनाओं को मेनका द्वारा प्रेषित सानुमति नायक अप्सरा देखती है। वह शकुंतला को मिलन आशा मिलन आशा दिलाने हेतु चली जाती है। देखिए बच्चों, ये सानुमति वही अप्सरा है जो शकुंतला को उठाकर ले गई थी। इसी समय राजा को मेघ प्रतिच्छंद नामक महल से विदूषक का आर्तस्वर सुनाई पड़ता है। राजा उसकी रक्षा के हेतु सरसंधान करता है, यानी कि बाण बाण चढ़ाता है। तभी इंद्र सारथी मातली प्रकट होकर देवराज का संदेश सुनाता है कि स्वर्ग में उत्पात मचाने वाले कालनेमी के वंशज दुर्जय नामक दानवों का आप संहार कर देवें। मातली कहता है कि मैंने आपको क्रोधित करने हेतु ही विदूषक का गला दबाया था, तो राजा रथ पर चढ़कर स्वर्ग की ओर प्रस्थान करता है। सप्तक सप्तम अंक सप्तम अंक है, इसमें शकुंतला और दुष्यंत का मिलन हो जाता है। तो देखिए, राजा दुष्यंत दैत्य संहार रूप इंद्र कार्य पूर्ण करके उनसे सम्मानित होकर के आकाश मार्ग से भूतल की ओर लौटता है लौटता है। मार्ग में इंद्र सारथी मातली सहित राजा दुष्यंत हेमकूट पर्वत पर मारीच कश्यप एवं उनके धर्म पत्नी दाक्षायणी अदिति के दर्शन करने हेतु जाता है। वहाँ शकुंतला पुत्र सर्वदमन को एक सिंह शावक के साथ क्रीड़ा करते हुए देखता है। खेलते समय बालक के हाथ से अपराजिता नामक औषधि खुलकर गिर जाती है, जिसे राजा उठा लेता है। इस दृश्य को देखकर बालक को खिलाने वाली दो तपस्विनियाँ विस्मित हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि इस औषधि को माता पिता तथा स्वयं उस बालक को छोड़कर अन्य कोई व्यक्ति उठा लेता तो वह उसे सर्प बनकर काट लेती थी। तो राजा को विश्वास हो जाता है कि यह उसी का पुत्र है। दोनों तपस्विनियाँ ये समाचार शकुंतला को देती हैं। शकुंतला और राजा का मधुर मिलन होता है। राजा शकुंतला के चरणों में गिरकर क्षमा याचना करता है। इसके पश्चात सर्वदमन तथा शकुंतला सहित राजा मारीच, कश्यप एवं दाक्षायणी अदिति के दर्शन करता है। महर्षि कश्यप दुर्वासा के साप की बात बताकर राजा तथा शकुंतला को सांत्वना देते हैं कि इसमें राजा की कोई गलती नहीं थी, ये तो सिर्फ महर्षि दुर्वासा ऋषि के शाप का साप के कारण ही था। मारीच ये शुभ समाचार कण्व को सुनाने हेतु अपने शिष्य गालव को आकाश मार्ग से भेजते हैं तथा दुष्यंत को भी अपने पुत्र एवं पत्नी के साथ विदाई देते हैं। तो मैंने आपको ये अभिज्ञानशाकुंतलम् के सातों अंकों की संक्षिप्त कथा वस्तु सुना दी है। अब आगे हम पात्रों के चरित्र चित्रण के बारे में आपको बताऊंगी। ठीक है, आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।